जय हिंद एवरिवन, my name is Mukhtak Singh Raathor and I welcome you to SSB Mantra which is the key to your success in SSB. आज का हमारा वीडियो एक बहुत ही interesting topic है जिसके बारे में सारे candidates हमेशा बहुत सोचते हैं और कभी-कभी confused भी होते हैं. इस topic का नाम है Body Language During the SSB Interview. SSB interview के दौरान Body Language को कैसे रखना चाहिए? अब यहाँ पे आपने इस बारे में पहले भी research किया होगा, बहुत सारे videos भी देखे होंगे और बहुत कुछ पढ़ा भी होगा. लेकिन यहाँ इस video में मैं आपको ये नहीं बताने वाला हूँ कि आपको हाथों को कैसे रखना है, या किस तरह से आपको conduct रखना है, ये सब तो आप बहुत कुछ जानते हैं. मैं यहाँ पे कुछ ऐसे insight facts आपके सामने पेश करूँगा, जो subconsciously आपकी body language को बिना उसके उपर work किये ही बहतर कर देंगे. तो ज़रा देखें कि body language का importance क्या है, क्योंकि सबसे पहले जो चीज़ हमको दुरुस्त करनी है, उसका महत्व क्या है और कितना महत्व है, इसके बारे में हम समझते हैं. देखें, body language होता क्या है? There are two type of communication. After all, जब भी हम SSB interview या किसी भी interview के अंदर जाते हैं, तो सबसे important होता है हमारा communication. Communication कि हमारा message convey हो जाए, effectively जो हम देना चाहते हैं. अब इस message या communication की जुबान में या communication की दुनिया में उसको दो पार्ट में divide करके रखा हुआ है. पहला होता है आपका verbal communication. Verbal communication वो communication होता है जो आप मुँ से बोलते हो. चैसे कि अभी मैं बोल रहा हूँ, आपको सुनाई दे रहा है, लेकिन मैं अभी आपको दिखाई नहीं दे रहा हूँ. लेकिन दूसरे तरह का communication होता है non-verbal और ये non-verbal communication वो होता है जो हमारे words से नहीं बिलकि हमारे action से जाहिर होता है दिखाई देता है और जब हम body language की बात करते हैं तो वो body language इस दूसरे तरह की category में ही fall होता है उसी का हिस्सा होता है और दोस्तों इसका बड़ा importance होता है मैं आपको छोटा सा example देता हूँ कि non-verbal communication का इतना importance क्यों होता है in fact मैं एक बात आपको कहूँगा कि जितना भी communication हम करते हैं उस communication की effectiveness में 50% से ज्यादा role आपके non-verbal communication का होता है एक छोटा सा situation imagine कीजिए कि कोई छोटा सा बच्चा होता है याने की बच्चे छोटे ही होते लेकिन फिर भी जब कोई बच्चा पैदा होता है जब वो बोलना नहीं जानता है तब वो बच्चा किस तरह से communicate करता है क्या वो बच्चा communicate करता भी या नहीं करता है obviously वो बच्चा communicate करता है लेकिन वो बच्चा बोल नहीं सकता, वो non-verbal communication करता है, वो रो सकता है, वो हस सकता है, या अपने body के movement से वो excitement शो कर सकता है, या किसी और तरह के भाव को वो प्रदर्शित कर सकता है, तो life का जो शुरुवाती phase हमारा होता है, उस life की शुरुवाती phase में या तो हम बोल नहीं बोलना नहीं जानते, सीखे नहीं होते बोलना, या फिर हम बोलना लेट सीखते हैं, और इसी लिए हमारे life के learning के जो शुरुवाती phase होते हैं, वो completely non-verbal process में जाते हैं, और इसी लिए non-verbal process subconsciously हमारे mind में बहुत अच्छे से fed होता है, चाहे हम सुन रहे हो, चाहे हम बोल रह और दूसरी बात, action speaks louder than the words, मैं जो भी बात कह रहा हूँ, अगर मेरी body उसको back कर रही है, तो मेरा message ज्यादा effectively convey होगा, ज्यादा convincingly convey होगा, what is more important, जब हम SSB interview या किसी भी interview का हिस्सा होते हैं, हम कोई बात interviewer को बताना चाहते हैं, उसको उस बात से convince करना चाहते हैं, लेकिन हम बोलतो रहे हैं, कुछ ऐसे words, जो interviewer को convince कर दे, लेकिन हमारी body back नहीं कर रही उन words को, उन emotions को back नहीं कर रही है, तो कहीं ने कहीं वो message effectively नहीं जाएगा, interviewer उन बातों को तो सुनेगा, लेकिन उन बातों पे विश्वास नहीं करेगा, क्योंकि कहीं ने कहीं आपकी body language, उन message क convey नहीं कर रही है, जो आप words से कर रहे है, convey कर रहे हो, और इसी लिए बहुत ज्यादा important हो जाता है, कि आप अपनी body को भी एक हिस्सा बनाए, अपने message को convey करने के लिए, और यहीं पे body language का बड़ा important role play होता है, और इसी लिए ये point हमने यहाँ पे include किया है, कि non-verbal communication is more effective than the verbal communication, इसका मतलब यह नहीं है कि verbal communication impactful नहीं होता है, उसका अपना एक importance होता है, और उसके बारे में हमने काफी बात भी करी पिछले वीडियो के अंदर, आगे भी कुछ वीडियो के अंदर उस verbal communication को लेके हम बात करेंगे, लेकिन आज का हमारा topic body language से जड़ा हुआ है, अब जब body language क बात होती है, तो body language को लेके बहुत सारी बाते होने लगती कि यार जब हम SSB interview के अंदर जाएंगे, किसी और interview के अंदर जाएंगे, तो हमें ऐसे बैठना चाहिए, वैसे room में enter होना चाहिए, इस तरह से बात करनी चाहिए, उस तरह से contact करना चाहिए, आइस का, मैं यह नहीं कहता कि यह सारी चीज़े घलत है, लेकिन मेरा यह मानना है कि जब हम बहुत ज्यादा इन चीज़ों के अंदर involved हो जाते हैं, तो हम over cautious हो जाते हैं, over analysis करने लगते हैं चीज़ों का, and over analysis leads to paralysis, इसलिए हमको जब body language की बात होती है, तो इस पे focus नहीं करना, कि कैसे जाना है, कैस इंसान का अपनी body को आगे बढ़ाने का, conduct करने का थोड़ा थोड़ा तरीका अलग होता है, जरूरी नहीं है कि आपका body language तभी perfect होगा, जब वो किसी दूसरे perfect या selected या recommended candidate जैसा हो, ऐसा नहीं है, आप अपने आप में perfect हो, हर एक का अपने message को convey करने का एक unique तरीका होता है, वो decent होना चाहिए, वो effective होना चाहिए, that is what is needed, और इसलिए मैं इस video के अंदर आपको ये recommend नहीं करूँगा कि आप ऐसे खड़े हों, वैसे बैठें, ऐसे चले, या वैसे बाते करें, be natural, सबसे important चीज़ जो मैं emphasize करता हूँ आपको, be natural, have confidence in yourself, आप गलत नहीं हो सकते हैं, ऐस USB के preparation के दौरान आपको बिल्कुल आमूल चूल परिवर्तन करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है, आपके अंदर already बहुत थारी खूबिया है, इसलिए आप वहां तक पहुँच पाए हो, और इसलिए अपनी काबिलियत के उपर, अपने तौर तरीकों के उपर, अपने कुछ ऐसे key points जो शायद आपको कहीं और जानने को नहीं मिलेंगे, और अगर आपने इन key points के उपर work कर लिया, तो अपने आप आपकी body language improve हो जाएगी, बेहतर हो जाएगी, आपको body language के उपर अलग से work नहीं करना पड़ेगा, तो सबसे पहली चीज हमारे सामने आती है, और वो है कि उस सारी चीजों से पहले में एक slide और है, उसके बारे में भी आपको बता देता हूँ, what are the aspects of body language, जो एक normal terms होती ही, उसमें body language है, क्या aspects माने जाते हैं generally, जो कि मैंने आपको बताया कि एक है positive या appropriate eye contact, दूसरा है active engagement and listening, यानि कि जब बाते चल रही हो, तो आपका engagement बह पुछ रहा हो, लेकिन आप उसके questions में उतना interest शो नहीं कर रहे हो, answer देते वक्त, तो वो active engagement की बात होती है, and gestures that accentuate the message you are trying to convey, ऐसे gestures हमको show करने है, जिससे कि हम जो message देना चाहरे है, वो message properly महत्व के साथ में, accentuate का मतलब होता है, महत्व रखते हुए, तो वो message जो है, एक महत् और example में छोटा से example यहाँ पर आपको दीता हूँ, I got selected today, I did not get selected today, अब यहाँ पर मैंने दो बाते कही कि मैं select हुआ और मैं select नहीं हुआ, लेकिन यह दोनों जो तरीका था मेरा कहने का, मेरी जो body language थी, वो इन दोनों ही बातों को back नहीं कर दी थी, the message whether getting selected or not was not very convincing, अब अगर मैं इसी बात को इस तरह से कहूँ, कि I could not get selected today, या मैं इसको इस तरह से कहूँ, कि I got selected today, तो यहाँ पर जब मैं कह रहा हूँ कि मैं select हो गया हूँ, तो मैंने अपनी body language से उसको accentuate किया, similarly जब मैंने यह कहा कि मैं select नहीं हो पाया, तो मेरी आखे कुछ बंद सी हो गई, मेरा म थोड़ा सा जुक गया, और फिर मैंने वो बात करी कि मैं select नहीं हुआ, तो मैंने अपने message को accentuate किया, जो negative message था, similarly जो positive message था, तो मेरी eyes wide open थी, और मेरे hand gesture और मेरी body जो थी, वो कड़क हो गई थी, हाथ का movement थोड़ा सा हो गया, तो वो खुशी जो थी, वो excitement था select होने का, वो जलक रहा था, so this is what body language is, कि जो भी message आप देना चाहते हो, वो message आपकी body भी back करे, ताकि सुनने वाला ज्यादा अच्छे से convince हो सके, तो ये तीन important aspects है, किसी भी effective body language के, इनके बारे में आगे भी हम बात करेंगे, लेकिन जो मैंने आपको वादा किया है, कि मैं आपको कुछ ऐ important point है, improve your fitness, ये बहुत अच्छी बात है कि आप fit रहो, और इसको मैं हमेशा recommend करता हूँ, कि fitness बहुत ज्यादा important role play करती है, if you want to achieve success in your life, you have to be physically very very fit, या मैं दूसरे words में कहूँ, if you are physically very very fit, you are very likely to achieve success in your life, अब यहाँ पे fitness का क्या role है, जरा इस paragraph को हम पढ़ते हैं, और इस paragraph को इस बात को समझने में मदद मिलेगी कि fitness कैसे आपकी body language को improve कर सकती है, जरा इसको पढ़ते हैं, you improve your body, your mind gets stronger, हम कहते हैं न, कि एक healthy mind, एक healthy body के अंदर ही रह सकता है, तो अगर अगर अपनने अपनी body को healthy रखा, उसको fit रखा, तो उसी healthy और fit body के अंदर एक healthy mind हो सकता है, next point, you feel you can do more and in turn your posture improves, जब हम fit होते हैं, तब हमारी efficiency बढ़ जाती है काम को करने में, और जब हमारी efficiency बढ़ जाती है, हमारा confidence बढ़ जाता है, तो हमारा जो posture होता है, अपने आपको carry करने का, conduct करने का, वो posture भी काफी improve हो जाता है, एक जुके हुए और dull posture से, एक squared posture हमारा बन जाता है तो यह सब तब होता है, जब हम fit होते हैं, the way you move may change entirely, आप जिस तरह से move करते हो, यह पूरी तरह बदल जाएगा, और यह बात, जो भी ऐसे students हैं, candidates हैं, वीडियो देख रहे हैं, जिन्होंने भी परिवर्तन से अपने आपको निकाला है, अपने आपको transform किया है, वो इस बात आपको बहुत अच्छे से समझ सकते हैं, कि जब वो unfit थे, तब उनका confidence level कैसा था, तब उनकी सोच कैसी थी, positive thoughts नहीं आते थे mind के अंदर, लेकिन जब उन्होंने उस unfitness से fitness की journey को पूरा किया, तो यह सब कुछ बदल गया, positive सोच हो गई, confidence level high हो गया, the way to carry ourselves improve हो गया, और इस सारी process में subconsciously हम अपनी body language को improve कर रहे होते हैं, you are aligned better, आपका body का alignment better हो जाता है, अब एक तरफ जुके वे नहीं रहते हैं, आगी की तरफ जुके वे नहीं रहते हैं, आप बिलकुल straight होते हो और देखने में बहुत smart से लगने लगते हो, your core is strong, जो core का जो हमारा portion होता है, body का, जब हम fit होते हैं, तो असली fitness वही होती जब यह core strong होता है, हमारा core strong तभी होता है, जब core fit होता है, पहले वो fit होता है, फिर उसके बाद में strong होता है, और यह जो core होता है, इसको ऐसे core नहीं बोलते हैं, यह core ही होता है, जो हमारी पुरी body को, upper body और lower body को bind करके रखता है, और ह but not the least, your concentration improves. दर असल होता यह ही कि जो लोग बहुत unfit होते हैं उन unfit लोगों के साथ में एक problem होती है कि उनके blood में या तो cholesterol ज्यादा हो सकता है या वो ज्यादा fatty हो सकते है और इस तरह कि लोग concentration नहीं develop कर पाते उन्हें नींद बहुत आती है और जब आपको नींद बहुत आते आप उनींदे feel करने लगते हो, sleepy feel करने लगते हो तो आप चीजों को ठीक से सुनने ही पाते हो, miss कर जाते हो और इस process में अगर आप किसी interview का हिस्सा हो तो आप dizziness feel करोगे और इस dizziness के अंदर कही न कही आप कुछ बाते miss कर सकते हो कोई आपके answer सही नहीं हो सकते है तो एक जिसको हम कहते हैं English में एक term use होती है disorientation, अगर इस mental disorientation से बचना है तो उसका एक बहुत बढ़िया तरीका है कि हम fit हो जाएं जब हम fit हो जाएंगे तो फिर वो mental disorientation नहीं होगा, हमारे thoughts में clarity होगी सामने वाले में जो questions हम से पूछा है उन questions में clarity होगी कि वो क्या पूछना चाहते है fitness होगी, तो body अच्छी दिखेगी आपकी body अच्छी दिखेगी आपकी, तो आपको confidence आएगा आपकी body light feel करेगी हलका feel करेगी तो आप उसको अच्छे से carry कर सकते हो ultimately फायदे ही फायदे है fit होने के और सबसे बड़ा फायदा ये है कि आपको body language के उपर अलग से work नहीं करना पड़ेगा ये अपने आप, आपकी body की language को improve कर देगा आपके अंदर लेके आजाएगा आपके अंदर emotions आ जाएंगे आपकी voice में जिस modulation की मैं बात कर रहा हूँ वो modulation भी अपने आप आ जाएंगे क्योंकि जब हम alert होते हैं किसी चीज़ को लेके तो हम respond बहुत अच्छे से करते हैं और जब हम respond बहुत अच्छे से करते हैं और alert mind के लिए एक healthy body बहुत ज़रूरी है इसी लिए fitness का aspect एक ऐसा aspect है जिसको कभी भी undermine नहीं करना और वैसे भी आप लोग तो armed forces join करने वाले हो अपके लिए तो physical fitness बहुत important है इसमें कोई दो राय नहीं है कि army या navy या air force join करने से पहले आपको physical test नहीं होता medical test होता है तो आपके physical fitness अगर average भी है तो भी आप forces join कर सकते हो लेकिन क्यों न अगर हम अपनी physical fitness को पहले से ही इतना बहतर बना ले कि मारी body देखने में भी अच्छी लगे अपने आपको carry करने में भी अच्छी लगे एक alert mind उस body के अंदर हो तो क्या बुरा है और आपको तो यह ultimately करना ही है academy तो आपको training में इस सारी चीज़े करा ही देगी लेकिन उसकी तैयारी कहीने कहीं हमको अभी से करके रखनी चाहिए और अगर आप even armed forces join नहीं भी कर रहे हो अपनी regular life में हो civilian life में हो तो भी fitness में क्या हरज है fitness तो लाई ही जा सकती है यह हर तरह से फाइदा ही देती कहीं पे भी fitness होना नुकसान नहीं होता कहीं आप कपड़े खरीदने के लिए जाते हो तो आपको शर्मिन्दा नहीं होना पड़ता कोई कपड़े धीले पड़ रहे है या कोई बहुत ज्यादा टाइट पड़ रहे है आपको शर्मिन्दा नहीं होना पड़ता आप जिस भी walk of life में हो वहाँ पे आप confidence से रहते हो आप alert रहते हो आप ज्यादा अच्छे responsive रहते हो and people like you तो ऐसा सब के साथ हो कौन नहीं चाता कि वो ऐसी qualities अपने अंदर रखे इसलिए fitness बहुत important है आपके सोचने के तरीके को बदल देती है after all देखिए जो कुछ भी है चाहे हमारी body language है या हमारा verbal communication skills है सब कुछ आता तो यहीं से है ना दिमाग से आता है अगर यह सही है तो यह भी सही होगा यह कुछ भी नहीं है यह तो एक machine है जिसको order देता है यह तो इसको सही रखना है तो इसको पहले सही कर लो यह सही होगी तो यह सही रहेगा यह सही रखेगा तो इसको command सही देगा और इसको command सही मिलेंगे तो सब सही होने लग जाएगा फिर वो body language हो या चाहे कुछ और भी हो लेकिन अब यहाँ पर एक और important point है जिसके उपर generally मैं देखता हूँ कि कोई बात नहीं करता कोई work नहीं करता लेकिन वो बहुत important है और क्यों important है मैं पूरा उसको आपको समझाऊंगा और वो point है avoid heavy diet during SSB SSB के दौरान heavy diet को avoid करो अब क्यों है ऐसा the connection between diet and emotion stems from the close relationship between your brain and your gastrointestinal tract अब यह इस मैं आप बायलोजी पढ़ाने के लिए तो नहीं आया हूँ लेकिन एक relation मैं आपको draw करके बता रहा हूँ कि body language का हमारे खाने से कितना ज्यादा important connection होता है यह आपका पूरा GI track यह पूरा GI tract है आपका आपने biology के अंदर पढ़ा है मुझसे बहतर जानते इस चीज़ को आप लेकिन अब आगे की चीज़े आप पढ़िए क्योंकि इसमें एक important point लिखा हुआ है यह तो brain है जो हमारी body को चला रहा है उसको command दे रहा है लेकिन इसे भी बहुत important मारा गया है human biology के अंदर क्योंकि इसे second brain कहा गया है अब यह second brain इसको क्यों कहा गया है इसको हम आगे read करते हैं उससे हमको जीज़े जीज़े समझ में आएगा your GI tract is home to billions of bacteria यह सब हम बात जानते हैं कि हमारे पूरे gastro-intestinal tract के अंदर बहुत सारे bacterias होते हैं that influence the production of neurotransmitters जो कि neurotransmitters के influence को produce करते हैं chemical substance that constantly carry messages from the gut to the brain यानि कि हमारे GI tract से brain को लगातार messages neurotransmitters के थुरू पहुचते ही रहते हैं eating healthy food promotes the growth of good bacteria अगर हम अच्छा खाना खाते हैं तो अच्छे bacterias का generation ज्यादा होता है which in turn positively affects neurotransmitter production जो कि neurotransmitter के production को positively affect करता है when neurotransmitter production is in good shape your brain receives these positive messages loud and clear and your emotions reflect it सीधी सी बात है कि हम अगर अच्छा खाना खाते हैं अच्छे खाने की definition भी मैं आपको आगे बताऊंगा लेकिन अगर हम अच्छा फूड ले रहे हैं जो हमारी body के अंदर good bacteria's develop कर रहा है produce करने में मदद कर रहा है तो ये जो neurotransmitting messages जा रहे हैं यहां से brain तक ये भी आपको positive जाएंगे और जब ये message positive जाएंगे तो फिर आपकी emotions में आपका बरताव reflect होगा इसलिए food का हमारे thought process के उपर बहुत ही important influence होता है बहुत important effect होता है अब आप सोच रहे होंगे कि sir आप कुछ diet recommend कर रहे हो क्या तो सबसे पहली में ये चीज कहूँगा आपको कि जो हमारे इंडिया के homely food होते है अलग-अलग इलाके के थोड़े-थोड़े food अलग-अलग होते है और वो बहुत बढ़िया है क्योंकि हर इलाका कुछ खास तरह की फसलों को पैदा करता है और उस तरह की फसले उस इलाके के अंदर रहने वाले लोगों के लिए सबसे best food होती है तो सबसे पहली चीज आपको यहाँ पर ये ensure करनी है कि चाहे कुछ भी हो जाए आपको heavy diets नहीं लेनी है साथी साथ आप workout कर रहे हैं मान रहा हो कि आप अपने fitness का ध्यान रख रहे हैं और fitness का ध्यान रखने की process में आप workout कर रहे हो अब workout करने के साथ साथ अगर आप regular diet लेते हो जैसे ज्यादा तर Indian families के अंदर सबजी रोटी दाल चावल बनता है ये बहुत अच्छा healthy और balanced diet होता है हमारे Indian food जो है उसमें कोई कमी नहीं है वो अपने आप में बहुत परिपूर्ण है तो वो आप diet ले सकते हो कोई problem नहीं है वो regular diet है हम सबका और हम ऐसा कोई तरीका आपको suggest नहीं करेंगे जो बहुत unsustainable हो जो आप 4 दिन तो कर लो लेकिन 8 वे 10 वे दिन नहीं कर पाओ तो ऐसा कोई तरीका मैं suggest नहीं करूँगा आपको regular जो हमारे diet होती बहुत healthy होती है और वो हमको कोई कोई नुकसान नहीं पहुचाती है हमको नुकसान क्या पहुचाता है हमें नुकसान पहुचाता है junk food हमें नुकसान पहुचाती है तरह तरह के beverages हमें नुकसान पहुचाते है कुछ intoxicating agents या हमें नुकसान पहुचा सकता है regular food अगर वो बहुत ज्यादा मात्रा में intake कर लिया जाए तो या बहुत ज्यादा heavy diet ले ली जाए non-vegetarian food की बहुत ही regular basis पे बिना workout किये तो फिर वो भी body के लिए बहुत नुकसान दे हो सकती है अगर आप non-vegetarian है और बहुत regularly non-vegetarian diet लेते हो तो उतने ही regular और उतना ही strong workout भी आपके लिए बहुत जरूरी है वरना again आपका जो gut है वो bad bacteria's पैदा करने लग जाएगा negative signal दिमाग को पहुँचेंगे और वो emotion में reflect होंगे आप ज्यादा घुसा कर सकते हो चिड़ चिड़े हो सकते हो या फिर आपके अंदर alertness की कमी हो सकती है यही सारी चीज़े तो उनको avoid करनी है क्योंकि यह सही रहेगा तो body language गट कैसा feel कर रहा है क्या वो relaxed है, वो light है, वो relaxed है, वो filled है अगर वो filled है, वो relaxed है, वो light है तो यह again हमारी body को अच्छा feel देता है हमारे mind को अच्छा feel देता है और जब हमारा mind relaxed होता है तो हमारा mind respond अच्छा करता है और जब हमारा mind respond अच्छा करता है तो body language और communication सब intact होता है तो इसलिए इस चीज के ओपर बहुत work करो कि अपने diet को maintain रखो जो आपका regular diet है जो आप बचपन से लेते आए हो that is the best for your body according to your region जैसा भी food है आपका staple food लेकिन एक छोटा सा मैं यहाँ पर आपको suggestion दोंगा कि try to have fruits include fruits in your diet अपने diet के अंदर fruits को जितना ज्यादा हो सके include करें और fruits भी वो सारे आप खाएं जो seasonal fruits होते हैं जो मौसमी फल होते हैं जो हर मौसम में आते हैं अगर इस तरह के fruits का आप regularly सेवन करते हो जिस भी मौसम में जो भी fruits आ रहे हैं अपने घर की बनी हुई regular diet को लेते हो workout करते हो तो आपका gut अच्छे ही bacteria produce करेगा अच्छा ही message, अच्छे signals दिमाग तक जाएंगे और दिमाग अच्छा response करेगा अच्छी emotions reflect होगी और ultimately body language communication सब सही होगा हमारा इसलिए बहुत जरूरी है कि आपका gut सही रहे और gut सही रहने के लिए सही food लेना जरूरी है और सही food में आपका regular diet जो चला आ रहा है added with fruits and added with some kind of workout तो जितना आप heavy diet लेते हो उतना workout करो particularly SSB के दोरान मैं आपको ये recommend करूंगा हाँ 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 कि ये recommendation जो होता average में एक बात कह रहा हूँ आपको कि जब आप SSB interview के दोरान जाएंगे उसके लिए जाएंगे आप तो वहाँ पे आपको वही food मिलेगा जो food वहाँ पे available होगा वहाँ पे आप demand नहीं कर सकते कि मेरा जो staple food है वो अलग है तो मुझे कुछ अलग दिया जाए only then I will feel good ऐसा possible नहीं है इसलिए वहाँ पे जो भी food मिलेगा आपको वही consume करना है और believe me वहाँ पे आपको पूरी proper balance diet मिलेगी तो ऐसी कोई कमी नहीं रहेगी वहाँ पे पस मेरा recommendation यह है कि SSB के process के दोरान heavy eating से बचो ज्यादा मत खाओ आपको जितनी भूख है आप उतना खालो अगर possible हो आपके लिए तो इतना थोड़ा सा कम खाओ कि अगर एक रोटी कम खा सकते हो तो एक रोटी कम खाओ कोई problem नहीं आने वाली आपकी body को function करने में वहाँ पर किसी भी activity के अंदर कोई वह आपसे गड़े नहीं खुदवाने वाले पत्थर नहीं तोड़वाने वाले तो आपको मेरा suggestion यह है कि अगर आप SSB के अंदर जाते हैं और वहाँ पे कुछ दिन रहते हैं तो वहाँ पे कोशिश करो कि जितनी भी आपको भूखो से जरा सा कम जरा सा बहुत माइनूट सा कम खाओ उससे आप देखोगे कि आपके अंदर एनरजी थोड़ी सी ज्यादा रहेगी आपका माइंड अलर्ट ज्यादा रहेगा और यह दो चीज़े जब होगी तो अपने आप सारी चीज़े सही जगे पर पहुँच जाएगी जिसमें आपकी बॉडी लेंग्वेज भी शामिल है तर रसल मैं यह सब बाते इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि ज्यादा तर लोग यह कहते कि बॉडी लेंग्वेज की जब बात होती तो वो बॉडी लेंग्वेज भी फोकस करने लगते ऐसे चलो ऐसे बैठो ऐसे खड़े हो ऐसे देखो मेरा यह मानना है कि इतना ज्यादा किसी को डायरेक्ट नहीं करना चाहिए क्योंकि हर एक का अपना एक तरीका होता है वो बजपन से लेकर अब तक चलते आए हैं बात करते आए हैं मिलते चुलते आए हैं लोगों से तो वो बेवकूफ नहीं है वो बुद्धू नह लानेक में है पसिर भी चाहता हूं कि आप उस तरीके को और इंप्रूब कर लो और उसके लिए दो बहतरीन तरीके मैंने आपको बताए फिटनिस बना के रखो और फिटनिस बनाने के साथ साथ आप अच्छी डायेट लो पर्टिकुलरली एसेसबी के अंदर जाओ तो हेवी तो बिलकुल भी नहीं करना अगर आपको मेरे योग बात पसंद नही आई कि सर एक रोटी कम क्यों खाए तो कोई बात नहीं आप खाओ पेट भर के खाओ लेकिन ओवरीटिंग नहीं करना कहीं न कहीं वो आपको दिक्कत देगा अगर आपके गट में गलत फिलिंग आगई आपके negative bacterias पैदा हो गए तो फिर आपको दमाग में सही messages नहीं जाएंगे अच्छा feel नहीं होगा और वो interview में emotions reflect हो सकती है जो कि आपके against work कर सकती है इसलिए मेरा point ये ध्यान रखना अपनी विवेग बुद्धी का प्रयोग करते हुए लेकिन body language को improve करने के लिए अगला जो मैं point बता रहा हूँ वो point भी शायद आपसे कभी किसे ने body language के context में discuss नहीं किया होगा I am sure कि ये heavy eating वाला point और इससे पहले वाला जो point था वो दोनों point भी आपके साथ कभी किसे ने body language को लेके discuss नहीं किया होंगे लेकिन इन दोनों points का बहुत ही गहरा impact पड़ता है the way you carry yourself और इसके बाद तीसरा point है importance of knowledge अब आप ये सोचोगे कि knowledge का क्या role है body language में confidence is directly proportional to the knowledge जितना आपको ज्यान होगा उतना ही आपका आत्म विश्वास होगा and body language is directly proportional to the confidence जितना अच्छा आपको confidence होगा उतनी ही अच्छी आपकी body language होगी तो to gain more and more knowledge, read more and more books अब यहाँ पर मैंने relation draw करके आपको बताया है हवा मैं बात नहीं कर रहा हूँ बिल्कुल established fact है ये कि जितना आपका ज्यान होगा उतना ही आपका आत्म विश्वास होगा और जितने आप आत्म विश्वास होगे उतना ही बहतर आपका body language होगा तो अपने body language को improve करने के लिए अपने आत्म विश्वास को improve करो और अपने आत्म विश्वास को improve करने के लिए अपने ज्यान को बढ़ाओ और ग्यान को बढ़ाने का तरीका आप स्क्रीन पे देख सकते हूँ इसके अलावा ग्यान को बढ़ाने का कोई पुखता ऑथेंटिक तरीका नहीं है टेस्टेड एंट ट्राइड मेथड है ये और मैं हमेशा मेरे ख्याल से हर एक दो वीडियो को छोड़के या अल्मूस्ट हर वीडियो के अंदर आपको कही न कहीं इसको रिलेट करता हूँ कि नॉलेज का होना कितना जरूरी है आपके लिए नॉलेज का होना तिर्फ इसलिए जरूरी नहीं कि हम रेकेमेंड हो knowledge हमको अपनी life को easily जीने में मदद करता है हमारी life को simplified way में जीने में मदद करता है और अगर बात SSB जैसे किसी process की हो तो ये और भी जादा important हो जाता है बात आपके career की हो तो ये और भी जादा important हो जाता है मैं ये मानता हूँ कि आपने written exam qualify किया है तो ऐसा तो नहीं है कि आपको ग्यान नहीं है लेकिन अब बात competition की है और is competition में जीदा ग्यान किसको है ये बहुत matter करता है और इसीलिए मैं आपको recommend करता हो कि आप किताबों को पढ़िए जीदा से ज्यदा किताबों को पढ़ने से आपको अलग-अलग directions में अलग-अलग fields में, अलग-अलग aspects में बहुत सारा knowledge होता है और ऐसे में जब interviewer हमसे कोई question पूछते हैं कोई ऐसा question जो otherwise शायद किसी student को पता ना हो लेकिन आपने क्योंकि उसको पढ़ रखा है, आपको knowledge है आप जानते हो उसके answer को और आप उसका answer जब देते हो तो आपको confidence आता है, in fact confidence तो तब ही आ जाता है जब interviewer question पूछता है, जैसे ही interviewer ने कोई ऐसा question पूछा जिसका answer आपको बहुत अच्छे से पता है, तो आपकी body language उसको show करेगी आपकी body language जो है रा, वो बता देगी interviewer को कि यार इसको बहुत अच्छे से आता है, इसने पढ़ रखा है, इसको ग्यान है इस बात का वही interviewer ने कोई question पूछा, जो आपको नहीं आता है बट आपको ऐसा लगता है कि यार मुझे कुछ तो जवाब देना चाहिए उसका जब उस समय when you are beating around the bush, जब आप धूल में लट गुमा रहे होते हो तो आप मुझे तो कुछ ने कुछ बोल रहे होते हो, लेकिन आपकी जो body होती ही न वो body तनवे कर देती ही उस message को, कि इसको आता नहीं है ये कोशिश कर रहा है, अच्छी बात है, कोशिश करना चाहिए हमको लेकिन interviewer को ये पता चल जाता है कि आर इसको आता नहीं है और कई ने कई body language फिर fumble करने लगती है इसलिए body language की बारे में मैंने आपको यही बात बताई कि body language की उपर कभी अलग से work मत करो, कि ऐसे बैठने की प्राक्टिस कर रहे है या ऐसे खड़े हुने की प्राक्टिस कर रहे है कि अपने आपकी ओपर विश्वास रखो। आपको यह करना है कि अपने confidence को बढ़ाना है। अपने आप body language दुरुस्त हो जाएगा ये वीडियो ऐसा था कि मैं एक line में इसको खतम कर सकता था कि आप अपने confidence बढ़ा लो body language अपने आप improve हो जाएगा लेकिन फिर वो बात होती कि detail में मैंने नहीं बताया आपको इसलिए में detail में आपको ये चीज़े बता रहा हो लेकिन इसका सार एक ही है कि आत्मविश्वास जब अच्छा होगा तो body language भी बहुत अच्छा हो जाता है इसलिए आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए ग्यान का बड़ा important role है और ग्यान को बढ़ाने के लिए किताबों का बड़ा important role है I beg, मैं आपसे बीक तो नहीं मांग सकता लेकिन मैं आपको recommend करता हूँ highly recommend करता हूँ कि आप किताबे पढ़ें चाहे मेरे lectures हो, चाहे मेरे किसी और तरह के videos हो चाहे SSB mantra के videos हो, मैं हमेशा recommend करता हूँ कि ज्यादा से ज्यादा किताबे पढ़े, किताबे आप पढ़ोगे आप दूसरों से ज्यादा ग्यानी हो जाओगे और जब दूसरों से ज्यादा ग्यानी हो जाओगे तो अपने आप सब आपको एक leader की तरह accept करेंगे SSB के अंदर भी पूछे हुए questions के जवाब जब आपको पता होंगे तो उनको answer देते वब तापकी body अपने आप back करेगी उस message को और वो message ज्यादा effectively convey होगा जो ultimate objective है body language का body language का objective यह नहीं है कि मैं ऐसे बैठ हूँ या वैसे बैठ हूँ या ऐसे खड़े रहूँ आपको बता दिया था यह point आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे इसके बाद एक important aspect आता है body language का जो आपके कपड़ों से जड़ा हुआ है कि हमें किस तरह के कपड़े पहनने चाहिए और किस तरह के कपड़े पहनने चाहिए यह screen पे आप देख सकते हो और यह point भी ऐसा point ही कि मुझे आपको बहुत समझाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप बहुत aware है internet की दुनिया है सभी जानते हैं कि ssb interview के लिए जब हम जाते हैं तो हमको किस तरह के कपड़े पहनने चाहिए किस तरह के formal wear men को पहनने चाहिए किस तरह के formal wear females को पहनने चाहिए इवन ये भी देखा गया है कि ssb interview के दारान बहुत सारी females बहुत decent सलवार और कुर्ती जैसे dress पहन के भी जा सकती है वो भी कोई offense की तरह नहीं लिया जा सकता यहाँ पे इस photograph में हम देख सकते हैं कि बहुत सारी females हैं जो ssb में appear कर रही है लेकिन उन्होंने हर तरह के dresses को पहन रखा है बहुत सारी ऐसी group exercises होती है जिसमें इस तरह के कपड़े या इस तरह के कपड़े practical नहीं होते comfortable नहीं होते तो वहाँ पे इस तरह के t-shirts, shorts और simple से sport shoes भी sufficient होंगे तो ssb के इंदर जाने के लिए आपके body language के साथ-साथ आपको अपने appearance के उपर भी थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए और आपको सही occasion के लिए सही कपड़े select करने चाहिए जैसे psychological test हुआ या personal interview में तो बहुत important होता है कि आप बहुत ही सलीके के कपड़े पहन के जाए similarly psychological test के दौरान भी आप formal कपड़े पहन सकते है interview के दौरान मैंने आपको बताए कि कई लड़किया choose करती है कोई decent सा दिखने वाला salwar suit पहनना जो कि absolutely fine है उसमें कोई दिक्कत नहीं है अब चाहे तो इस तरह की dress भी choose कर सकते हैं इस तरह की dress भी choose कर सकते हैं इस तरह की dress भी choose कर सकते हैं जो outdoor activities होती है group activities होती है उसके अंदर इस तरह के t-shirts और shorts या trousers या फिर sports shoes that is it इस से ज़्यादा आपको कोई requirement नहीं है कोई बहुत बड़े baggage और luggage को carry करने के लिए हर दिन के लिए अलग-अलग तरह के कपड़े ऐसा ज़रूरी नहीं है एक ही तरह के 2-4 कपड़े आप ले जा सकते हो उसको regularly wash करके आप repeat करके भी पहन सकते हो तो इसको लेके भी कोई load मत लेना आपको पता है कि आपको किस तरह के कपड़े पहनने और अगर हलका-फुलका भी आपके मन में doubt था तो यहाँ पे clear हो गया होगा एक और चीज जो मैंने यहाँ पे mention नहीं करी लेकिन अभी बात करते करते अचानक मुझे याद आ गई है और वो है hair cut especially for boys लड़कों के लिए यह बहुत जरूरी है कि उनका hair cut decent होना चाहिए मैं यह नहीं कहरा हूँ कि हर लड़का बिलकुल proper military cut करवा के ही जाए वहाँ पे लेकिन आपके hair कहीं से भी undecent नहीं लगने चाहिए लंबे-लंबे बाल नहीं होने चाहिए decency दिखनी चाहिए भले आपके बाल military cut ना हो लेकिन फिर भी आपका hair cut decent होना चाहिए and again यह कैसी चीज़ है जो बहुत समझाने की जरूरत नहीं है I think आप बहुत आसानी से इस चीज़ को समझ सकते हो and there is no harm in getting a military haircut if you want to join the armed forces what is wrong, what is a shame in having a military haircut तो basically में लड़कों को तो यह recommend करूँगा कि वो military haircut ही रखे properly और हाँ बाल में color वलर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए तो बहुत गलत impression होगा अगर आपके बाल में आपने color कर रखा है तो आप उसको वापस जो भी natural आपका color है उस तक ले आए तो बहुत बहतर होगा वरना है बहुत खराब impression देता है Mother Nature ने जैसा आपको बनाया है जो रंग आपकी चमडी का दिया है जो रंग आपके बालो का दिया है वो कुछ सोच समझ के दिया है Be proud of it उसके ओपर गर्व करो हम भूरे रंग के बालो वाले लोग नहीं है हमारे देश की जल वायू ऐसी है कि हम ज्यादा तर काले रंग के ही बालो वाले है और इसी लिए हमको अपने बालो को रंग के भूरा नीला पीला हरा करने की ज़रूरत नहीं है जैसे बाल है उसी रंग के रखो एक decent haircut रखो, किस तरह के कपड़े किस occasion पे पहनना है या आप जान जुके हो और फिर normally relax होके, जाओ वहाँ पे एक अच्छे mindset के साथ में क्यों नही body language अच्छा होगा, बिल्कुल अच्छा होगा body language body language कोई अलग से थोड़ी चलता है, mind से ही चलता है overall पूरा body language लेकिन इस सब के बाद कुछ और बाते जो body language को लेकर बार-बार कही जाती है अलग-अलग videos में बताई जाती है, अलग-अलग articles में लिखी हुई जाती है तो मैं उनके बारे में भी कुछ बाते इस बारे में आपसे कर लेता हूँ कुछ points जो आप ध्यान रख सकते हो, पहला proper eye contact अभी एक बहुत important चीज होती ही कि eye contact को proper कैसे रखा जाए एक बात कही जाती ही कि eye contact आपको proper रखना है अब proper eye contact के process का मतलब ये नहीं कि हम किसी को घूरना शुरू कर दे पलग ही ना जपका है, ये ऐसा नहीं करना है आपको eye contact अच्छा रखने का मतलब है कि आपको frequently उनकी आखों में देखना है frequently देखने का मतलब ये नहीं कि non-stop देखना है पलग भी नहीं जपकानी है, ऐसे तो आप किसी को uncomfortable कर सकते हो एक बहुत अच्छा तरीका मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको eye contact maintain करके रखना हो, decency के साथ में आप आखों में देखिए सामने वाले के, सामने वाले के आखों में देखने के बाद आप एक काम कीजिए कि कभी उसकी right eye की तरफ पूरा focus करके देखिए कभी उसकी left eye की तरफ पूरा focus करके देखिए कभी उसकी nose की तरफ थोड़ी देर के लिए focus ले जाईए कभी फिर उसकी eyebrows की तरफ focus ले जाईए कभी उसके forehead की तरफ focus ले जाईए याने मेरा कहने का मतलब यह है कि eyes में focus करने के बजाए यह focus यहां से लेके यहां तक अगर आप करते हो यह simply face के उपर भी आप focus करके रखते हो तो यह भी eye contact ही माना जाएगा eye contact कब नहीं माना जाएगा जब आप मुँ ही फेर लो अब अगर यह वीडियो में इस तरह से बनाने लग जाओ कि मैं आपकी तरफ देखू नहीं और इस वीडियो में जो भी बाते हैं वो करने लग जाओ तो आपको कैसा लगेगा कि आरे यारे सर देखनी रहे मेरी तरफ ठीक से message convey नहीं हो रहा है ठीक से क्या यह खुद convinced नहीं अपनी बात को बोलने में यह वाली बात आ जाएगी इसलिए हमको उसी तरफ देखना है लेकिन लगातार किसी के आँखों में देखना भी कभी-कभी offensive हो जाता है या अजीव हो जाता है और इसलिए हमें ध्यान रखना है कि हमको face की तरफ देखना है लगातार आखें ना देखें हम थोड़ा इदर उदर भी ध्यान रखें हमको और इस बीच अगर कोई ऐसा point आता है जिसको सोचने की process में आप उपर देखने लगते हो नीचे देखने लगते हो तो it's all right eye contact maintain करने का मतलब यह नहीं है कि non stop 100% आप सामने ही देखते रहो ऐसे points आएंगे बीच बीच में जब आपका eye contact break हो सकता है and it is absolutely normal उसमें कुछ भी abnormal नहीं है अगर आपने एक second के लिए नीचे देख लिया कुछ सोचने की process में या कुछ इदर से आवास आई और आपका एकदम इदर ध्यान चला गया कोई इशू नहीं है इसके अंदर eye contact को इतना seriously कभी मत लेना कि बिलकुल आँखों में आखे डालके या तो खुद hypnotize होगा या सामने वाले को hypnotize कर दिया उस level का eye contact नहीं करना है फेस की तरफ देखो आखों में देखो बीच बीच में right left eyes में shuffle करो forehead की तरफ भी देख सकते हो face की तरफ भी देख सकते हो नीचे भी देख सकते हो खुड़ गर के लिए उपर भी देख सकते हो लेकिन हां 100% में से 60% 55% आपका eye contact रहना चाहिए interviewer के साथ में बाकी थोड़ा बहुत इदर उदर भी हो जाएगा तो कोई problem नहीं है जब तक आपका message effectively deliver हो रहा है कोई issue नहीं है दूसरा point यहां पर आता है controlled movement of hands कभी कभी क्या होता है कि कुछ candidates ऐसे होते हैं कि उनको यह instructions दे दिये जाते हैं कि अपने हाथों के movement को नहीं करना है ज्यादा तो वह हाथों की movement को ज्यादा नहीं करना है कि process में अपने हाथ almost बांध लेते किसी invisible रसी से ऐसा लगता है कि किसी invisible रसी ने उन कुर्सी से उनके हाथों को बांध दिया वो उठाते ही नहीं हाथ बस बोलते ही जाते ऐसे करके बोलते ही जाते अब आप खुदी सोचो कि मैं बात कर रहा हैं मैं खुद हर लेक्चर में अपने बहुत सारे movements करता हूं लेकिन मैं ऐसा नहीं कर रहा हूं और बोलते जा रहा हूं थोड़ी दिर बाद आपको हसी आ जाएगी यार ऐसा तो नहीं कि कोई इनके अंदर कोई tape recorder रखा हुआ है इंसान है तो body का movement ह होगा हैंड का भी movement होगा हमको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि हैंड के movement को control में रखना है बहुत दूर तक नहीं जाने चाहिए हमारे हाथ अगर इस डायरे में रहके हमारा hand movement होता है hand movement out of control का होता है जब हमारे हाथ बहुत दूर जाने लगते हैं और बहुत frequently जाने लगते हैं अगर ऐसी कोई बात है किसे आपने बोला कि सर मुझे मैं वहाँ गया था मुझे बहुत मजा आया तो अगर ऐसा कर दिया आपने तो यह सीधे हसी की बात है अगर आप यह बोलते ह करना it is normal लेकिन सर मुझे बहुत मजा आया क्या आप खुद सोच सकते होगे आप ऐसा बोलोगे SSB के अंदर जब आप इंटर्वीविंग ऑफिसर के पास जाओगे या सामने जाओगे ऐसा तो कोई करता ही नहीं है ऐसा हो सकता है कि हाद बान के कोई बैट जाए तो वो नहीं करना हमको बिल्कुल भी कि हाद बान के बैट जाए जो natural हमारा hand movement होता है उस natural hand movement को आपको रखना है और अपने दिमाग से इस बात को निकाल देना है कि मैं कुछ ज्यादा hand movement तो नही कर रहा हूँ यह absolutely normal होता है अगर आप मेरे हाथ बान दो ना पीछे और मुझसे बोलो की जाओ बोलो lecture दो तो मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा lecture देना ऐसे पीछे हाथ बान के रखते हुए किसी के लिए भी जो भी इंसान speaker है बोल रहा है बात कर रहा है उसके लिए अ इतना ध्यान रखना है हमको कि hands बहुत दूर तक नहीं जाने चीए movement करते हुए इस दायरे में जो भी hand movement हो रहा है वो चलेगा और बागी बहुत fast नहीं होना चीए hand movement normal होना चीए बागी आप control चानते हो मुझे पूरा विश्वास है मेरे students के उपर मेरे viewers के उपर कि वो कोई भी बेवकूफ नहीं है उन सबको पता है कि hand movements कैसे करने होते है इसलिए में इन चीजों के उपर इतना focus नहीं कर रहा था और focus ज्यादा कर रहा था कि इन चीजों के उपर physical fitness के उपर और diet के उपर और knowledge के उपर क्योंकि ये तीन चीज़े अगर intact है तो body language अपने आप सही होन लगता है जो कुछ हद तक सही भी है कि में career का सवाल है यहां अगर recommend हुआ तो मैं armed forces join कर सकता हूँ यहां मैं recommend अगर नहीं हुआ तो zero से शुरुवात होगी तो बड़े डरे हुए रहते हैं नर्वस होते हैं फिर सामने armed forces के कोई officer वो बैठे हुए रहते हैं तो उनका एक अ मेरा यह कहना है कि जब भी आप interview के अंदर जाते हो या किसी भी तरह का interaction करते हो तो be very natural बहुत natural रहो किसी के साथ में भी कोई prejudice मत रखो किसी के बारे में भी हाला कि मैं बात आपको बहुत confidently बोल सकता हूँ और वो यह कि जब आप interview के लिए जाओगे तो जो आपके interviewing officer होंगे वो वैसे ही आपको इतना comfortable कर देंगे कि आप अपने आप थोड़ा थोड़ा cheerfulness आपके अंदर आ जाएगा तो उसका tension मत लेना हो सकता है शुरू में जाके आप थोड़े बहुत nervous रहो लेकिन जल्दी ही interviewing officer आपको relax कर देंगे, comfortable कर देंगे और उसके बाद naturally जो cheerfulness आपके अं दो क्योंकि being lively is also an important officer like quality, being cheerful is also an important officer like quality, इसको खोना नहीं है आपको बिल्कुल भी, तो अगर आपके मन में कोई छोटा मोटा joke भी आ रहा है जो decent है, जो आपको लगता है कि मेरी बात को back करने के लिए crack किया जा सकता है, आप crack करो उसको, बिल्कुल करो, natural रहो, अगर आपको हस हसी आ जाती, interviewer ही, interviewer ही कोई ऐसी बात बोल देते हैं, जिसमें humor होता है, आपको हसी आ जाती है, तो you can laugh, that is not a problem, हाँ, रावण की तरह अट्टा हस नहीं करना है, कि हाँ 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 हाँ, ऐसे करके नहीं हसना है, लेकिन आप normally जैसे हसते हो, वैसे तो हस सकते हो ना, तो वैस आप हसो, cheerful रहो, लगना चाहिए कि किसी इंसान का interview चल रहा है, दूसरे इंसान से, ऐसा नहीं लगना चाहिए कि एक तरफ तो इंसान बैठा हुआ है, और दूसरी तरफ एक robot interview देने के लिए बैठा हुआ है, जो पता नहीं कहां से क्या सीख के आया है, जिसको instructions दिये हुए कि वो ऐसा का वैसा बैठा हुआ, seriously interview दे रहा है, हाँ, जहां serious होने का मुद्दा है, वह serious ही रहो, हर जगे joke create नहीं करना, आपको कोई comedy show नहीं बना रहा है वहाँ पे, लेकिन जहां पर भी थोड़ा बहुत cheerfulness दिखाई जा सकती है, जरूर दिखाओ, मलब दिखाई जा सकती का मतलब यह नहीं कि दिखाना है, दिखाई जा सकती का मतलब यह है कि naturally आ रही है जो कुछ एक humor आ रहा naturally तो इसको express करो, जहां और अच्छा, यहां पर बहुत सारे एक और चीज़ होती कि लोग बुलते कि smiling face होना चीव भी आपका, तो कई candidates ऐसे होते हैं, जो बिलकुल ऐसा smile ही बना के यहां पर जाते हैं, smile लेके जाते हैं, वही कि वही smile लेके वापस आते हैं, जबकि बीच में कई बार ऐसी situation भी हो चुकी होती हैं, उनकी smile करने की बात नहीं होती, पट क्योंकि उनको instructions देके रखे हुए, कि smile रहना ही चीए चेहरे पे आपके हमेशा, तो वह हट situation है, मुझे बहुत असी आ रही ही, तो मेरे smile आ रही है, तो वैसे ही वहाँ पर भी अगर ऐसी कोई situation आती ही, जहां पर smile आपको बनती है देना या आ रही है, तो दो उसको रोको मत, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि बिलकुल हर question पे smile देने लग गए, तो smiling face का यह मतलब होता है, और इसका basically यह मतलब है कि जैसी situation है, वैसे उसके हिसाब से response करो वहाँ पे dignity में और decency में रहते हुए, next is loud and clear voice, communication का बहुत important aspect होता है, loud and clear voice, आपकी body language कितनी भी अच्छी है, लेकिन अगर आपकी voice उसको back नहीं कर रही है, आपके words कितने भी अच्छे, आपका sentence framing बहुत अच्छा है, आपकी body language भी बहुत अच्छी है, लेकिन आपकी आवाज नहीं आ रही है, तो क्या message convey हो पाएगा, नहीं convey हो पाएगा, इसको मैरे पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि मैं कभी भी muttering नहीं करना है, यह भी वही बात है कि हमें muttering नहीं करना, अगर हम को muttering को पूरी तरह से avoid करना है, हमारी voice, loud and clear होनी ची, loud and clear का मतलब यह नहीं कि आप चिलाने लग जाओ, वो बात नहीं है यापे, loud and clear का मतलब यह है, कि जो आप से 6 foot की दूरी पे बैठा हुआ है, उस इंसान को आपकी बात एकदम सपष्ट रूप से समझ में आनी चाहिए यह मतलब है, loud and clear का, चिलाने मतलब जाना वहाँ पर वरना interviewer खुदी बोल देगा कि भईया थोड़ा धीरे बोलो, मैं बहरा नहीं हूँ और उचा नहीं सुनता हूँ, तो यह बात आप भी बहुत अच्छे से जानते हो, कि loud और clear क्या होता है, कितना loud बुलना है, basically यह बात और आप बहुत अच्छे से carry करोगे अपने आपको, बहुत अच्छे से conduct करोगे अपने आपको, बस इन बातों का ध्यान रखो, अपनी body language के उपर work करने से ज्यादा, आप अपनी fitness के उपर work करो, अपनी diet के उपर work करो, अपने knowledge के उपर work करो, and I guarantee you, कि अपनी body language अपने हैंड